Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी Worksheet नंबर 26 करने वाले हैं, जो आपकी साइंस की Class 8 की Worksheet है। तो सभी बच्चे देख सकते हो बच्चों, इसमें टॉपिक दिया आपका लाइट, ठीक है। आपकी Worksheet का नंबर 26 है और डेट भी आपकी 26 October है। लाइट के बारे में पढ़ेंगे। Today we will learn about the laws of reflection of light and image formed by plane mirror. देखो प्लेन मिरर से कौन सी इमेज फॉर्म होती है अगर उसके ऊपर कोई इंसिडेंट रे या लाइट डाली जाती है, ठीक है। Laws of reflection of light, first law of reflection. देखो इसके दो लॉ
8400400400, ये नंबर सभी बच्चे याद कर लें। चाहे आपका मैथ का डाउट हो, फिजिक्स का डाउट हो, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, किसी भी सब्जेक्ट का डाउट हो, उसका क्वेश्चन जानने के लिए, तुरंत सॉल्यूशन पाने के लिए व्हाट्सएप पे मैसेज करें 8400400400 पे, नंबर को ऐड करें और क्वेश्चन का फ़ोटो खींचें, फिर उसे crop करें, crop करने के बाद इस नंबर पे send करें। तुरंत 6 सेकंड में आपको सॉल्यूशन मिलेगा। Class 6 से लेकर 12th, IIT, NEET, CBSE board and any other board के कोई भी डाउट जानने के लिए 8400400400 Doubtnut App को डाउनलोड करें और तुरंत इसका सॉल्यूशन।
बनाए गए लाइट ऑफ रिफ्लेक्शन के। पहले लॉ में बताया है during reflection of light the angle of incident is always equal to the angle of reflect, ठीक है। एंगल आई हमेशा इक्वल होगा एंगल आर के, पहले लॉ के हिसाब से। दूसरे लॉ के हिसाब से इसमें बताया गया the incident ray the normal at the point of incident the reflected ray all lie in the same plane. जो आपकी इंसिडेंट रे होगी, ठीक है, और द किस पॉइंट पे आके मिलेंगी, the normal at the point of incident the reflected ray ray all lie in the same plane, वो एक ही प्लेन पे क्या करेंगे, लाई करेंगे, ठीक है। जैसे कि आपको इसमें देखिए एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंट, ये इंसिडेंट हो गया, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। ये आपका क्या बन गई, एक नॉर्मल रे बीच में, ठीक है। ये तीनों क्या है बच्चों, एक ही प्लेन पे आई है, ठीक है। इंसिडेंट भी इसी पे आई है, ये भी इसी पे, ये भी, तो ये एक प्लेन हो गया, एक ही प्लेन पे आकर मिली है, ठीक है। Image form by plane mirror, plane mirror के द्वारा इमेज कैसे फॉर्म की जाती है, इसमें हम एक प्रैक्टिकल के थ्रू समझेंगे, एक्टिविटी के थ्रू, ठीक है। देखो इसमें आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, एक आपको एक प्लेन मिरर लेना है, ठीक है, और टॉर्च लेनी है। आपको क्या करना है, place a torch O in front of a plane mirror. Plane mirror ये रहा, ठीक है, इनके सामने आपने क्या रख दिया, एक टॉर्च रख दी, जिसे आपने क्या नाम दे दिया, ओ, ठीक है। ये रही आपकी टॉर्च, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ है आपका जो प्लेन मिरर है, उसको आपने क्या नाम दे दिया, पी और क्यू, ठीक है, पी क्यू नाम दे दिया। Two rays O A, O A, एक आपने ये रे उस पर इंसिडेंट की, एक आपने ओ सी करी, ओ सी, दो रेट आपने क्या करी, इंसिडेंट करी, मतलब यहाँ से टॉर्च को जलाया तो इसके ऊपर दो रे, रे गई एक तरीके से, ठीक है। अब वो क्या हुआ, अब देखो आप क्या करोगे, वो जो रे है यहाँ से गई है, आप अपनी आईज से यहाँ से देखोगे, कहाँ से, ओ सी से, यही देखो बताइए आगे।
Normal ray to the of the mirror P Q. अब आप क्या करोगे, आपको पी क्यू पे जहाँ पे ये इंसिडेंट हुई है वहीं से हमेशा आपको पता है नॉर्मल रे बनती है, आपकी इंसिडेंट आएगी वहीं से आपकी नॉर्मल आएगी और वहीं से आपकी रिफ्लेक्टेड रे आएगी, ठीक है। तो आपकी यहाँ पे इंसिडेंट हुई रे तो यहाँ से आपने क्या एक नॉर्मल रे बना दी, और ये आपकी यहाँ पे इंसिडेंट हुई तो यहाँ पे भी आपने एक नॉर्मल रे बना दी, ठीक है। अब देखो ए, जिसको आपने ए सी पे क्या बन गई, नॉर्मल रे बन गई। Then draw the reflected rays A B and C D. फिर आपने क्या बनाया, रिफ्लेक्टेड रे बनाया, वो क्या बना ए बी और सी डी। तो आपकी जो रे यहाँ पे गई तो रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट कहाँ पे हुई, प्लेन मिरर था तो आपकी यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गई वो। ऐसे ही ये भी प्लेन मिरर था तो आपकी ये डी पे रिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है। तो आपने क्या देखा, ये डायग्राम जो ऐसे था, हमने ऐसे पढ़ा था, वो अब ऐसे पढ़ रहे हैं हम उसको, क्योंकि यहाँ से इंसिडेंट हुई, यहाँ से रिफ्लेक्ट हो गई, बीच में आपका क्या आ गया, नॉर्मल रे आ गई, ठीक, ठीक है। फिर आपने देखा कि at the point A and C respectively extend them backward to they meet, मतलब अगर आप इसे पीछे की तरफ देखोगे तो आप अपनी अगर आइज से देखोगे तो ये आपको आपस में एक जगह मिलती नजर आएंगी, ठीक है। ये आपकी एक तरीके से इमेज बनेगी। If they meet mark as the point O for a viewer eye at E, ठीक है। ये आपका ई हो गया, आपकी आई हो गई, आप यहाँ से देख रहे हो, ठीक है। Since the reflected ray do not actually meet at O, ठीक है, तो जो आपकी रिफ्लेक्टेड रेज है वो क्या मीट नहीं कर रही है ओ पे, ठीक है। But only appear to do so, we say that virtual image of the point O is form at O, ठीक है। इसकी जो वर्चुअल इमेज है वो कहाँ पे बनी है, पॉइंट ओ पे बनी है, मतलब ओ डैश पे, ठीक है। ये ओ है खाली, ये ओ डैश है, इसकी वर्चुअल इमेज बनी है, ठीक है। एक्चुअल में हमें ये दिख रहा है कि मिली है, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसे हम आप वर्चुअल इमेज कहेंगे, ठीक है। अब हम कर लेते हैं इसका क्वेश्चन आंसर। तो एक एक करके हम इसका क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करेंगे। तो सभी बच्चे अपने अपनी नोटबुक निकाल लेंगे, जिससे आप लोग हैंड टू हैंड इसको कंप्लीट कर सको, ठीक है। अब देखो इसमें आपका क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर वन में पूछा है कि state the law of reflection of light, ठीक है। तो बच्चों इसका तो आपकी वर्कशीट में ही दिया गया है, ठीक है। लॉस बताने हैं आपको दोनों इसके, तो आप इसमें से लिख दोगे, ठीक है। फर्स्ट आपका फर्स्ट भी दिया गया, सेकंड भी दिया गया है, तो आप लोग यहाँ से इसको कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट लॉ आपका दिया यहाँ पे और सेकंड यहाँ पे, ये दोनों आप इसमें लिख लोगे ऐसे करके। मैं वो कर देता हूँ इसको बॉक्स के अंदर, ठीक है, आप लोग इसको कंप्लीट कर लोगे। आंसर नंबर वन ही आपका ये हो गया, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। आपका टू में क्या पूछा गया क्वेश्चन, इसमें दिया गया है during the reflection of light if the angle of incident is 60 degree, angle of incident अगर 60 डिग्री है, what will be the angle of reflection. ठीक है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन पूछा गया। तो देखो जब आपको सिंपल सा आपने क्वेश्चन पढ़ा था कि एंगल आई इक्वल टू हमेशा क्या होगा, एंगल आर होगा, तो आपका एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना होगा, तो आप देखो यहाँ पे सिंपल लिख लोगे angle I equal to angle R, ठीक है, एंगल आर, ठीक है। तो आप देखोगे जब आपको एंगल आई कितना दिया गया, 60 दिया है, तो ये भी आपका कितना होगा, 60 डिग्री होगा, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। अब देखो थर्ड में पूछा है how images are form in a plane mirror, explain. ठीक है, प्लेन मिरर पे कैसी इमेज बनती है आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। देखो हमने एक तो क्या पढ़ा था, इमेज कैसी बनती है, ठीक है, मैं आपको इसे लिख के बता देता हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा लिखना पड़ेगा हमें। देखिए आप लिखोगे आंसर नंबर थर्ड में इमेज फॉर्म कैसी बनती है, वर्चुअल, ठीक है, एक तो आपकी वर्चुअल बनती है, ठीक है, ठीक है, अपराइट बनती है एंड सेम शेप की बनती है, सेम शेप एंड ये यहाँ पे एंड काट दीजिए आप, यहाँ पे कोमा ही लगा सकते हो आप लोग, ठीक है, ये वाला कोमा आ गया, यहाँ पे एंड आएगा, and size as the object, as the object it is reflecting, ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो गया आपका। अब नेक्स्ट पूछा गया है an incident ray make angle 30 degree with the surface on which it fall. फिर आपका आगे दिया गया है what will be its angle of incident and angle of reflection, आपको दोनों बताने हैं। देखिए इसको आप कैसे करोगे, देखो 30 डिग्री दिया गया आपको इंसिडेंट रे, ठीक है, तो देखो आप कैसे लिखोगे इसको, answer number 4 angle of incident कितना आ जाएगा, 90 माइनस 30 60 डिग्री, ठीक है। तो एंगल आई इक्वल टू कितना होता है, एंगल आर हमने पढ़ा था, ठीक है। तो आप इसमें क्या करोगे, तो एंगल आर कितना हो जाएगा आपका 60 डिग्री, ठीक है। जब आई आपका 60 है तो ये भी आपका कितना 60 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो और इसमें क्या पूछा था आपका, what will be the angle of incident and angle of reflection, तो दोनों हमने बता दिया। इंसिडेंट आपका यहाँ से आ गया 60 और रिफ्लेक्शन आपका यहाँ से आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे डिग्री लगा लोगे आप लोग। तो बच्चों ये कंप्लीट होती है। सभी बच्चे सुजीत सिंह चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया गया, क्योंकि उस पर व्लॉग की वीडियो अपलोड कर दी जाएंगी बहुत जल्दी, जैसे ही आपका गिफ्ट कोरियर हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग उसमें पार्टिसिपेट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय।